नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे GIRIRAJ पत्रिका जो कि HIMACHAL PRADESH की साप्ताहिक पत्रिका है। तो इस सप्ताह की GIRIRAJ पत्रिका से और पिछले सप्ताह की GIRIRAJ पत्रिका से, मतलब मई महीने के ये फर्स्ट और सेकंड पार्ट कंपाइल करके वीडियो बनाया जा रहा है। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं उन सभी को हम डिस्कस करेंगे और साथ में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक HIMACHAL PRADESH सरकार द्वारा चलाई गई निगाह स्कीम है एक, इस निगाह स्कीम के बारे में भी हम पढ़ेंगे। इन सब का पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। टेलीग्राम, Instagram और फेसबुक पर आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए डिस्कस करते हैं आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर वन है, who is the author of book सजा नहीं बचाव है quarantine which is recently launched by Himachal Pradesh governor Bandaru Dattatreya. देखो, अभी हाल ही में HIMACHAL PRADESH के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय द्वारा सजा नहीं बचाव है क्वारंटाइन पुस्तिका का विमोचन किया गया है। इसके लेखक कौन है? देखो, इस किताब के लेखक जो हैं वो हैं ओम प्रकाश बुरेता। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। ओम प्रकाश बुरेता द्वारा ये किताब लिखी गई है। अच्छा, अब कुछ डिटेल में समझेंगे। देखो, ये किताब जो है ये लिखी गई है ओम प्रकाश बुरेता के द्वारा और कंपाइल भी इनके द्वारा ही की गई है और इस रिटर्न भी इनके द्वारा ही की गई है। इस किताब के जो मेजर सोर्सेज हैं वो हैं world health organisation W H O और हेल्थ मिनिस्ट्री होगी ministry of health health and family welfare, government of India and under the various guidelines of the national health mission Himachal Pradesh. तो नेशनल हेल्थ मिशन जो HIMACHAL PRADESH का है उसकी जो अलग अलग गाइडलाइंस हैं वो इस किताब के सोर्सेज रहे हैं। अब देखो, इस किताब में जो है वो क्या कहा गया है। इस किताब में बताया गया है कि ये जो वायरस है कोरोना वायरस, ये किस तरह से फैलता है और होम क्वारंटाइन के क्या फ़ायदे हैं, क्या इफेक्ट है होम क्वारंटाइन का, ये सब इस किताब में बताया गया है। और किसने इसका विमोचन किया है ये याद रखिएगा, बंडारू दत्तात्रेय ने, और किसने लिखी है ये याद रखिएगा। ये बेसिक सी चीज़ें आप यहाँ से याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how much days employment will provide under मुख्यमंत्री शहरी रोजगार गारंटी योजना। देखो, मुख्यमंत्री शहरी रोजगार गारंटी योजना जो है इसके तहत कितने दिन का रोज, रोजगार जो है वो प्रदान किया जाएगा। इस योजना के तहत जो है 120 दिनों का रोजगार देने की बात कही गई है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। देखो, यहाँ पर बात कही जाती है कि ये योजना जो है इसमें 120 दिनों का रोजगार तो दिया ही जाएगा, अगर आवश्यक हुआ तो लोगों को कौशल भी प्रदान करवाया जाएगा। कौशल प्रदान कराने के साथ देखो, अभी जो है कोविड नाइन्टीन चला हुआ है और काफ़ी लोग जो हैं वो बाहर से आ रहे हैं। तो जो लोग बाहर से आ रहे हैं उन लोगों को देखा जाएगा कि उन लोगों में क्या टैलेंट है, वो किस कार्य को कुशलता से करते हैं और उसी का उसी कुशलता को देखते हुए जो है उन लोगों को जो है वो रोजगार व स्वरोजगार के अवसर भी प्राप्त करवाए जाएंगे। तो ये है ये मुख्यमंत्री शहरी रोजगार योजना, इसके तहत 120 दिनों का रोजगार जो है वो प्राप्त करवाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, The Himachal Cabinet recently gave its nod for the setting of Center of Excellence at। तो HIMACHAL PRADESH के मंत्रिमंडल ने हाल ही में कहाँ उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करने को मंजूरी दी है? देखो ये उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा ऑप्शन सी वाकना घाट में, सेंटर ऑफ एक्सीलेंस आप कह सकते हैं, वाकना घाट में ये स्थापित किया जाएगा। अब देखो इस सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के लिए फंड कौन करेगा, तो इसके लिए फंड करेगा Asian development bank. Asian development की फंडिंग के तहत जो है ये बनाया जाएगा, ये प्रोग्राम चलाया गया है, Asian development bank funded programme है ये। ये वाकना घाट कहाँ पर है? वाकना घाट डिस्ट्रिक्ट सोलन में पड़ता है, ये भी याद रखिए, डिस्ट्रिक्ट सोलन में ये पड़ता है। इस सेंटर ऑफ एक्सीलेंस एक्सीलेंस में जो है देखो क्या किया जाएगा, इसमें जो है वो ट्रेनिंग दी जाएगी, हाई लेवल की ट्रेनिंग, चाहे वो टूरिज्म सेक्टर हो गया, चाहे वो आईटी सेक्टर हो गया, या कोई हॉस्पिटलिटी से रिलेटेड कोई सेक्टर हो गया, तो इन सेक्टर में जो है वो इन लोगों को जो है वो ट्रेनिंग दी जाएगी। अब देखो वाकना घाट की बात हुई है तो वाकना घाट से रिलेटेड एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ। HIMACHAL PRADESH का फर्स्ट इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पार्क जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो HIMACHAL PRADESH का जो फर्स्ट इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पार्क है वो वाकना घाट में स्थित है। वाकना घाट के नज़दीक कुछ जगह होगी मौझा मझोल, तो ये मौझा मझोल जगह में जो है ये स्थित है क्या, ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पार्क। तो ये चीज़ें आप याद रखिए। देखो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस वाकना घाट में स्थापित किया जाएगा। हिमाचल का पहला IT park, information technology park Waknaghat के मौझा मझोला में स्थित है। ये चीज़ें आप याद रखनी है। और ये एक्सीलेंस वाला जो है ये एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा फंड किया जाएगा। एशियन डेवलपमेंट की स्थापना कब हुई थी ये कमेंट करके बताइए। इसका मुख्यालय कहाँ पर है ये भी कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the toll free number of Himachal emergency centre. तो HIMACHAL PRADESH का जो आपातकालीन सेंटर बनाया गया है उसका टोल फ्री नंबर क्या है? देखो अभी HIMACHAL PRADESH में जो है वो इमरजेंसी सेंटर बनाया गया है, इसका जो नंबर है वो है one zero seven zero. Option A जो है वो सही आंसर है। अब ये वन जीरो सेवन जीरो जो है वो नंबर है इसका। यहाँ से कुछ और भी आपको याद रखना है। तो स्टेट लेवल का जो नंबर है वो है वन जीरो सेवन जीरो और जो जिला स्तरीय है, जिला आपातकालीन केंद्र का नंबर है वो है वन जीरो सेवन सेवन। ये दो नंबर आपने याद रख लिए। इसके अलावा गुड़िया हेल्पलाइन नंबर हो गया, होशियार सिंह हेल्पलाइन नंबर हो गया और मुख्यमंत्री सेवा संकल्प नंबर हो गया। ये सभी नंबर हम रिवाइज करेंगे। ये जो गुड़िया हेल्पलाइन नंबर है वो ये है वन फाइव वन फाइव और ये जो होशियार सिंह हेल्पलाइन नंबर है ये है वन ज़ीरो नाइन ज़ीरो और ये जो मुख्यमंत्री सेवा संकल्प नंबर है ये क्या है, देखो ये है one one zero zero, one one zero zero, ये है मुख्यमंत्री सेवा संकल्प नंबर। तो ये बेसिक बेसिक चीज़ें आपको याद रखनी है। गुड़िया हेल्पलाइन नंबर इंपॉर्टेंट है, होशियार सिंह इंपॉर्टेंट है, मुख्यमंत्री सेवा संकल्प इंपॉर्टेंट है। देखो ये चीज़ें exam में डेफिनेटली पूछी जा सकती हैं आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many soil testing laboratories presently working in Himachal Pradesh. तो वर्तमान में HIMACHAL PRADESH में कितने मिट्टी प्रशिक्षण प्रयोगशाला काम करती हैं?
प्रेजेंट टाइम की अगर बात करें तो प्रेजेंट टाइम में HIMACHAL PRADESH में जो है वो ग्यारह, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है, ग्यारह सॉइल टेस्टिंग लेबोरेटरी जो है वो स्थित है। गिरिराज पत्रिका में इस तरह से दिया गया था, कुछ आर्टिकल दिया गया था जिसमें सॉइल की टेस्टिंग को लेकर बात की गई थी। तो उस क्वेश्चन को मैंने ECONOMIC SURVEY से रिलेट करके इस तरह से बनाया है। तो ग्यारह सॉइल टेस्टिंग लेबोरेटरी स्थित है HIMACHAL PRADESH में। एक HIMACHAL PRADESH का ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जहां पर सॉइल टेस्टिंग लैब स्थित नहीं है, लाहौल स्पीति में। लाहौल स्पीति में जो है वो सॉइल टेस्टिंग लैब स्थित नहीं है। बाकी जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं ग्यारह के ग्यारह उन सभी में स्थित है, ये भी आप याद रखिए। अब इस सॉइल टेस्टिंग लैब के बारे में समझते हैं। तो देखिए HIMACHAL PRADESH में जो है वो मिट्टी की गुणवत्ता को बनाए रखने के लिए, और मिट्टी की गुणवत्ता को बनाए रखने के लिए ज़रूरी है कि उस मिट्टी की गुणवत्ता का जो है वो टेस्ट किया जाए। तो उसके नमूने इकट्ठे किए जाते हैं और इन प्रयोगशालाओं में लेकर उनको टेस्ट किया जाता है और पता लगाया जाता है कि कौन सी कमी मिट्टी में है। अगर नाइट्रोजन की कमी है तो नाइट्रोजन डाला जाए, अगर फास्फोरस की है तो फास्फोरस डाला जाए। तो इस तरह से पता लगाया जाता है। और प्रेजेंटली ग्यारह मिट्टी जांच प्रयोगशालाएं HIMACHAL PRADESH में स्थित हैं, नौ मोबाइल प्रयोगशालाएं स्थित हैं और सैंतालीस छोटी प्रयोगशालाएं जो हैं वो HIMACHAL PRADESH में स्थित हैं। ये आप याद रखिए। और लाहौल स्पीति में जो है वो ये स्थित नहीं है, soil lab, soil testing laboratory स्थित नहीं है, ये भी इंपॉर्टेंट है याद रखने लायक। देखो बेसिक बेसिक चीज़ें आपने समझी ना, ये चीज़ें आप नोट कीजिए, इन चीज़ों को रिवाइज भी कीजिए। अब मिट्टी की अगर बात हो रही है तो मिट्टी के बारे में मैं आपको बता दूं, HIMACHAL PRADESH सरकार ने जो है वो मिट्टी जांच को जो है HIMACHAL PRADESH की सार्वजनिक सेवा गारंटी अधिनियम दो हज़ार ग्यारह के अंतर्गत जो है एक सार्वजनिक सेवा घोषित किया है। ये भी आप याद रखिएगा कि ये जो गारंटी एक्ट है HIMACHAL PRADESH का सार्वजनिक सेवा गारंटी एक्ट दो हज़ार ग्यारह का, इसके तहत इसको जो है वो सार्वजनिक सेवा घोषित किया गया है। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं और याद रखने लायक भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है how much ex gratia would be provided to the kin of front line workers such as drivers, conductors in case of death during COVID nineteen. देखो कोविड नाइन्टीन के दौरान ड्यूटी में, ड्यूटी पर चालक, परिचालक या कोई डॉक्टर है, अगर उनकी मृत्यु हो जाती है तो उनको कितना अनुग्रह अनुदान जो है वो दिया जाएगा। HIMACHAL PRADESH सरकार के द्वारा ये ऐलान किया गया है कि उन लोगों को जो है, उन लोगों के परिवारों को अगर किसी भी की इस दौरान मृत्यु हो जाती है अनफॉर्चुनेटली, तो उन लोगों के परिवार को जो है वो पचास लाख रुपया दिया जाएगा। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है, पचास लाख रुपया का अनुदान उन लोगों के परिवार को दिया जाएगा। यहाँ से कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको नहीं मिलेगी, इतनी सी बेसिक इन्फॉर्मेशन आप याद रखिए, ये काफ़ी है याद exam पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement correct regarding prime minister Kisan Samman Nidhi scheme. देखो prime minister, prime minister Kisan Nidhi scheme जो था वो काफ़ी चर्चा में रही थी, तो इस स्कीम के बारे में आपको जानना इंपॉर्टेंट है। ये स्कीम के बारे में पहले देखते हैं क्या क्या स्टेटमेंट हमारे पास दी गई है। पहला है कि Modi launch the prime minister Kisan scheme on twenty five, twenty four February two thousand nineteen in Gorakhpur. दूसरी है कि small and marginal farmer, farmers will be provided with income support of two thousand per year.
दोनों स्टेटमेंट्स, इनमें से दूसरी स्टेटमेंट तो गलत है, पहली स्टेटमेंट सही है। तो देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा ये 24 फरवरी 2019 को गोरखपुर उत्तर प्रदेश से जो था इसको लॉन्च किया गया था। तो ओनली ए सही है। अब देखो इस प्रोग्राम में ये बात तो सच्ची है कि स्मॉल और मार्जिनल फार्मर जो है उनको कुछ इनकम सपोर्ट दी जाती है, परंतु 2000 की नहीं दी जाती है, 6000 रुपये की दी जाती है पर एनो। और ये 6000 रुपया जो है ये दो दो हज़ार करके तीन तीन किस्तों में जो है वो दिया जाता है। ये भी आप याद रखिएगा, ये 6000 रुपया तीन किस्तों में दिया जाता है तब जाकर ये मिलता है। तो ये लोगों के लिए एक स्कीम चलाई गई है, ये आपको याद रखना जरूरी है कब ये लॉन्च हुई थी और इसके अंदर कितनी इसकी असिस्टेंस जो है वो दी जाती है, सहायता दी जाती है। बेसिक बेसिक चीज़ें आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Khumb Vikas Yojana was launched during 2019-20 to promote which of the following. Khumb Vikas Yojana जो है वो 2019-20 के दौरान जो था वो चलाई गई थी। इस योजना का उद्देश्य क्या है कि हम किस चीज़ को डेवलप करेंगे, किस चीज़ को प्रमोट करेंगे। खुम्ब की खेती के बारे में कुछ दिया गया था, खुम्ब विकास योजना के बारे में दिया गया था, तो ये मशरूम से संबंधित है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। मशरूम की, मशरूम की खेती को प्रमोट करने के लिए ये योजना चलाई गई है। खुम्ब विकास योजना के बारे में भी जानेंगे। अब देखो ये खुम्ब विकास योजना, हिमाचल खुम्ब विकास योजना जो है इसके तहत 5 करोड़ रुपया जो है वो दिया गया है और इस 5 करोड़ रुपए से जो है वो सहायता लोगों की की जाएगी जहाँ पर भी ज़रूरत होगी। एक और इम्पोर्टेंट स्कीम है साथ में ही दी गई है यहाँ पर, तो उसके बारे में भी पढ़ लेते हैं। वो है मुख्यमंत्री ग्रीन हाउस रेनोवेशन स्कीम। इस योजना के अंतर्गत जो है वो 1 करोड़ की राशि क्षेत्राधिकारियों को आवंटित की गई है और फसल और फसलों को ओलावृष्टि से बचाव करने के लिए जो है ये नई स्कीम चलाई गई है। ये आप याद रखिए, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, परंतु खुम्ब विकास योजना वाली ये स्कीम जो है ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखनी है। इसके तहत कितना पैसा दिया गया है ये भी आप याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to facilitate transportation of food grains and perishables during lockdown which of the following application is launched. तो देखो लॉकडाउन के दौरान जो है वो फसलों का उचित मूल्य प्रदान कराने के लिए जो है उनको ट्रांसपोर्ट की सही सहायता प्रदान करने के लिए जो है वो कौन सा मोबाइल ऐप जो है वो शुरू किया गया है। तो उसके लिए ये शुरू किया गया है Kisan Rath mobile app. Option B जो है वो सही आंसर है। किसान रथ मोबाइल ऐप ये इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहूँगा मैं, इस क्वेश्चन को आप याद रखिएगा। अब किसान रथ मोबाइल ऐप के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। देखो अभी लॉकडाउन के दौरान जो है देखो बड़ी दिक्कत की बात है कि लोग किसानों ने जो है फसल तो काट दी, परंतु उस फसल को अनाज मंडी तक कैसे पहुंचाएं। फल और सब्जियां तो निकाल दी हैं, परंतु उनको फल मंडी या अनाज मंडी तक कैसे पहुंचाएं। देखो इसी के लिए जो है वो केंद्र सरकार ने किसान रथ मोबाइल ऐप जो है वो शुरू किया है। इसमें होगा क्या, इस ऐप के माध्यम से जो है वो वो लोग जो है वो गाड़ी का पंजीकरण करा सकते हैं जिसमें वो फसल को ले जाएंगे और भी उसमें सुविधाएं लोगों को दी जाएंगी। वो खरीद, वो देखो ऑनलाइन ट्रेडिंग भी वो कर सकते हैं। Online trading in the sense जो किसान और व्यापारी होंगे वो खस-, फसलों की खरीद और फरो-, खरीद और बिक्री जो है वो कर सकेंगे मोबाइल ऐप के थ्रू ही। तो ये आप बेसिक से मोबाइल ऐप के थ्रू या बारे में याद रखिए। अब लास्ट में हम कुछ स्कीम्स पढ़ेंगे। देखो एक है निगाह स्कीम। ये निगाह स्कीम HIMACHAL PRADESH सरकार के द्वारा चलाई गई है। पहले मुख्यमंत्री जी ने क्या कहा, देखो मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने कहा कि सरकार ने रेड जोन से आने वाले लोगों के लिए क्वारंटाइन को, उनको क्वारंटाइन में रखने का निर्णय लिया है, लेकिन ग्रीन वो ऑरेंज जोन से जो लोग आ रहे हैं उनसे भी संक्रमण हो सकता है, इसके लिए उन लोगों को भी होम क्वारंटाइन रखा जाएगा। ठीक है, उन लोगों को होम क्वारंटाइन रखा जाएगा। उसके लिए सरकार ने क्या किया, निगाह योजना शुरू कर दी। इस योजना में होगा क्या, इस योजना में जो है जो लोग होम क्वारंटाइन में रखे गए हैं वो लोग उस होम क्वारंटाइन का उल्लंघन ना करें, तो इसके लिए जो है वो पंचायती राज संस्थानों के जो प्रतिनिधि हैं परिवारों को सामाजिक दूरी बनाए रखने के लिए और उन, उन लोगों को प्रेरित करने के लिए, उन लोगों के परिवार को प्रेरित करने के लिए जो है उनको बताने के लिए कि भाई अगर आप होम क्वारंटाइन का उल्लंघन करेंगे तो आप लोगों के लिए नुकसान है, आपके परिवार के लिए नुकसान है, तो ये निगाह स्कीम जो है वो चलाई गई है। आगे भी देखते हैं, देखो निगाह कार्यक्रम के तहत जो है वो घरेलू संगरोध के दौरान जो है वो सामाजिक दूरी बनाना जो है वो ज़रूरी है। इसके लिए जो है वो आशा वर्कर हो गया, आंगनवाड़ी वर्कर हो गया, स्वास्थ्य कार्यकर्ता हो गया, इन लोगों को तैनात भी किया गया है। तो देखो इन लोगों को तैनात किया गया है, ये लोग करेंगे क्या, ये लोग जो हैं ये लोग उन परिवार के लोगों को अवेयर करेंगे जो लोग बाहर से आए हैं ग्रीन या ऑरेंज जोन से कि भाई दूरी बनाए रखें, ये इम्पोर्टेंट है। तो ये निगाह स्कीम HIMACHAL PRADESH सरकार के द्वारा चलाई गई है। अब यहाँ पर आपने एक चीज़ पढ़ी, आशा वर्कर। आशा वर्कर के बारे में जानेंगे। देखो आशा वर्कर इंपॉर्टेंट है, exam पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो देखो आशा वर्कर की जो फुल फॉर्म होती है वो ये फुल फॉर्म इसकी होती है, एक्रेडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट। देखो इनमें होता क्या है, देखिए आशा जो है होते हैं ये ट्रेंड फीमेल कम्युनिटी के हेल्थ एक्टिविस्ट होते हैं। इनको जो है वो कम्युनिटी के द्वारा ही सिलेक्ट किया जाता है और इन लोगों को जो है वो ट्रेन भी किया जाता है थोड़ा सा। इन लोगों का काम यही होता है कि लोगों को हेल्थ, हेल्थ के बिहेवियर को लेकर जो है वो चीज़ों को प्रमोट करना, लोगों को हेल्थ के बारे में बताना, उनको अवेयर करना और कोई फैसिलिटी अगर दी जा सकती है तो उस फैसिलिटी को देना। और कोई भी सरकार के द्वारा स्कीम्स चलाई जाती हैं तो उन लोगों को अगर सरकार गाइडलाइंस प्रोवाइड करवाती है तो उनको उन स्कीम्स को लोगों तक पहुंचाना। जैसे मान लीजिए अभी कोविड नाइन्टीन है तो कोविड नाइन्टीन के द्वारा जो है वो आशा वर्कर जो है वो काफ़ी एक्टिव रोल जो है वो प्ले कर रहे हैं। परंतु देखो अब ये तो हो गया आशा वर्कर के बारे में, इसकी फुल फॉर्म आप याद रखिएगा, फुल फॉर्म इसकी ज़रूरी है।
आशा वर्कर के बारे में मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ। देखो, ये जो आशा वर्कर होते हैं, अदर स्टेट का मुझे पता नहीं, परंतु हिमाचल की अगर हम बात करें, HIMACHAL PRADESH में जो है इन लोगों की जो सैलरी है वो बहुत कम है। इन लोगों की सैलरी बहुत कम है और इन लोगों का जो काम है वो काम काफ़ी है। देखो, आजकल कोरोना वायरस चला हुआ है। देखो, कोरोना वायरस चला हुआ है, एक सच्ची बात अगर कही जाए तो देखो जितने भी लोग हैं, चाहे वो डॉक्टर्स हो गया, नर्सेज हो गया, वो सभी लोग सैलरी लेकर ही काम करते हैं ना, तो सैलरी लेकर ये लोग काम करते हैं, तो इन लोगों को तो अच्छी खासी सैलरी दी जाती है, परंतु आशा वर्कर्स को जो है वो कुछ खास सैलरी नहीं दी जाती है। इसलिए काम तो उनका काफ़ी है। देखिए, अगर आपके गांव में मान लीजिए कोई भी कोई भी इंसान बाहर से आया है तो सबसे पहले वहाँ पर कौन जाएगा? आशा वर्कर ही वहाँ पर जाएंगे। आशा वर्कर के साथ I think एक आधा नर्स भी उनके साथ जाती है और वो लोग जो हैं वहाँ पर टेम्परेचर वगैरह देखते हैं और उसको थोड़ा जो भी डॉक्यूमेंटेशन का काम होता है उसको करते हैं, परंतु फिर भी कम सैलरी में ज़्यादा काम करवाया जाता है। तो इसलिए देखो ये इम्पोर्टेंट है कि इन लोगों का मानदेय जो है वो बढ़ाया जाए, इन लोगों की सैलरी जो है वो बढ़ाई जाए, क्योंकि काफ़ी गरीब लोग ये होते हैं और इन लोगों की सहायता करना काफ़ी अच्छी बात होगी अगर सरकार इन लोगों की सहायता करने के लिए कुछ पॉलिसी बनाए, या तो इन लोगों को तीन चार पाँच साल के बाद रेगुलर कर दिया जाए, या तो इनकी सैलरी थोड़ा सा अच्छी हो। I don't think कि ये लोग पाँच दस हज़ार रुपया भी इन लोगों को मिल पाता होगा। तो आपको पता है कि आजकल के टाइम में जो है वो इतनी सी सैलरी से अगर इंसान तीस चालीस हज़ार रुपया भी कमाता है तब भी गुजारा नहीं कर पाता। तो ये आशा वर्कर तो फिर भी काम काफ़ी कर रहे हैं और इस महामारी के दौरान जो है ये भी फ्रंट लाइन वॉरियर हैं, तो इन लोगों के बारे में भी थोड़ा सा सोचना चाहिए। जहाँ पर सरकार इतना काम कर रही है वहाँ पर इन लोगों के लिए भी काम करने की ज़रूरत है। तो यही है कि आशा वर्करों का मानदेय बढ़ाना चाहिए और ये आशा वर्कर्स होते हैं। निगाह स्कीम सरकार के द्वारा चलाई गई है, इस स्कीम का ये एम है। तो यही था आशा वर्कर्स के बारे में थोड़ा सा हमने अपनी तरफ से जानकारी डिस्कस की। आपके लिए जो आज का क्वेश्चन है वो है labour day every year observed on, मजदूर दिवस कब मनाया जाता है और मजदूर दिवस कब मनाया जाता है, इसकी थीम क्या थी, ये आप कमेंट करके बताइए। That's all for today, thank you for watching the video.